सब्सक्राइब कीजिए savvy share academy को और प्रेस कीजिए bell icon for more updates.
हाँ दोस्तों, जैसे मैंने कल आपको याद होगा दोस्तों कि कल के ऑडियो में मैंने कहा था कि फ्राइडे के दिन मार्केट में प्रॉफिट बुकिंग होगा और उसी तरह से वो हुआ भी आज। क्योंकि पॉइंट ये रहा दोस्तों, अगर मेरे एक शब्दों पर आपका विशेष ध्यान हो, कल मैंने कहा था कि मार्केट को बुलिश होने के लिए 58,600 प्लस पॉइंट Sensex का दिखना चाहिए और वास्तव में आप देखिए दोस्तों कि आज 58,757 भी टच किया, यानी सुबह सुबह मार्केट काफी बुलिश रहा और धीरे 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 फिर मार्केट बुलिश ट्रेंड से धीरे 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 सेलिंग शुरू हो गया, क्योंकि आज फ्राइडे का दिन था दोस्तों और फ्राइडे में ज़्यादातर ट्रेडर्स और इन्वेस्टर्स प्रॉफिट बुक करके अपना थोड़ा पैसा निकालने का विषय हमेशा रखते हैं और इसी कारणवश ये इस तरह का बात विषय रहा। इंटरेस्टिंग पॉइंट देखिए दोस्तों, खास करके क्या रहा, कल Sensex 776 पॉइंट ऊपर था, ठीक उतना ही लगभग देखिए आज उतना माइनस हो गया। आप ही देखिए आज का 50, आज का Sensex का क्लोजिंग देखिए 57,696 का रहा, यानी 764.83 माइनस रहा, 1.31%। उसी तरह से Nifty भी 17,196, 204.95 माइनस रहा, 1.18%। तो खास करके Nifty भी मैंने कहा था दोस्तों कि 17,500 के ऊपर होगा और इस तरह से Sensex भी ये लेवल को टच करेगा तो बुलिश ट्रेंड में होगा। अब खास करके बात देखिए दोस्तों कि Nifty ने भी 17,500 एंड अबव नहीं टच किया आज के दिन, उसके अंदर ही रहा और खास करके प्रॉफिट बुकिंग वाली बात शुरू हो गई। आप ये बात ध्यान रखिए दोस्तों कि खास करके मार्केट में भी डर नहीं है, डर की बात अभी नहीं हुई है, डर की बात अभी नहीं है मार्केट में। अगर डर की बात होती तो आज मार्केट वैसे भी Sensex Nifty या तो Sensex डेढ़ हजार पॉइंट के ऊपर चला गया होता नेगेटिव, और वैसे ही Nifty भी हो सकता था कि 500 पॉइंट के आसपास माइनस हो जाता। लेकिन क्या है कि एक स्ट्रेटेजिक ट्रेडिंग जो मार्केट में होता है, एक लेवल पर, एक पॉइंट पर और एक कैलकुलेशन पे भी चलता है। जो ट्रेडर और इन्वेस्टर इस बात को बारीकी रूप से देख रहे हैं दोस्तों कि ओमिक्रॉन का इफेक्ट क्या हो रहा है या क्या होगा दोस्तों। खास करके ओमिक्रॉन के केसेस देखिए दोस्तों कुछ कुछ बढ़ रहे हैं या न्यूज़ कवरेज हो रहा है कि कहीं कर्नाटक में या कहीं दिल्ली में ऐसी बातें अब न्यूज़ सामने आ रहा है, ये तो आप भी देखते सुनते होंगे। लेकिन क्या है दोस्तों कि संख्याएं बढ़ने का विषय एक तनाव का विषय डाल सकता है मार्केट में।
मार्केट को तनाव तब होता है जब वो बेसिक रूप से ये देखते हैं कि आगे क्या होगा, और आगे अगर जटिलता बढ़ती है तो तनाव बढ़ सकता है मार्केट में दोस्तों। कुल मिला के मार्केट का असली दिशा कहाँ या किस रूप में होगा, ये मंडे और ट्यूसडे के ट्रेंड के ऊपर निर्भर करता है दोस्तों, कि दिसंबर में पूरे महीने में मार्केट के ट्रेंड में किसका वजन ज्यादा है, बुल का या बेयर का, ये डिसाइड करेगा दोस्तों मंडे के मार्केट के ट्रेडिंग पॉइंट पर। जहां तक दोस्तों मैं देख रहा हूं कि आज प्रॉफिट बुकिंग हुआ और अच्छा खासा बुकिंग हुआ और काफ़ी नेगेटिव भी रहा मार्केट, तो खास करके ये हो सकता है अगर कंट्रोल वाली बात आ जाए या इस तरह का कुछ बात विषय हो कि ये माइल्ड इफेक्ट है, ऐसा कुछ नहीं है, तो हो सकता है मार्केट एक पॉजिटिव ट्रेंड को रूप दे दे। फिलहाल तो मैं एक ही देख रहा हूं दोस्तों कि जिस हिसाब से पूरा Sensex के Nifty के स्टॉक हैं, ज्यादातर बेरिश जोन में ही खड़े हैं आज भी। कुछ पॉइंट कुछ तरह से उतना उभरे नहीं है जितना उनको उभरना चाहिए। तो इस हिसाब से दोस्तों मार्केट को एक बुल पॉइंट दिखाना चाहिए, बुलिश पॉइंट दिखाना चाहिए मंडे के दिन। बाकी दोस्तों अभी आने वाले दो दिन है, जैसे हम देख ही रहे हैं कि जैसे हम देख ही रहे हैं कि मंडे और खास करके कल और परसों में क्या ट्रेंड आता है मार्केट में, इसके ऊपर भी बातें निर्भर करती है और ये देखा जाएगा कल और परसों की तारीख में। तो फिलहाल मैं यही कहूंगा दोस्तों कि जहां तक मैं देख रहा हूं कि मंडे के दिन मार्केट में एक वॉलेटिलिटी का फेज रहेगा। फिर भी मैं मेरे नज़रिए से डॉक्टर जस्ट जहां तक मैं देख रहा हूं दोस्तों कि ये बुलिश ट्रेंड की तरफ ही जाना चाहिए, क्योंकि सेलिंग काफ़ी अच्छा खासा हो चुका है मार्केट में और एक रेंज बाउंड में चलाने के लिए मार्केट को ऊपर एक जाना ही चाहिए कुल मिला के, और वॉलेटिलिटी भी मेंटेन हो सकता है अगर कोई डिसीजन वाली बात आ जाए तो, या क्या हो रहा है मंडे तक या सुबह कल के परसों संडे तक इवनिंग तक, या कितने न्यूज़ न्यूज़ कितना कवरेज करता है ये नया जो कोविड की समस्याएं सामने आ रही है दुनिया में। ये सब बातें हैं दोस्तों। इसके लिए हमें भी लिमिटेड पोजीशन और पॉइंट पे चलना चाहिए और कोई बड़ा पोजीशन लेकर काम नहीं करना चाहिए, एक लिमिटेड रेंज में ही चलना चाहिए। ये तो मैं एक जनरल बात कर रहा हूं दोस्तों। चलिए मैं अब एक और मेरा स्टडी काफ़ी दिनों से चल रहा है दोस्तों कि कुछ खास करके मैंने पेनी स्टॉक का बहुत ही बारीकी से अध्ययन किया है दोस्तों, और उस पेनी स्टॉक में दोस्तों मैं ग्रोथ देख रहा हूं फ्यूचर पॉइंट ऑफ व्यू से। तो एक सर्विस हम कल की तारीख में ही इंट्रोड्यूस करेंगे जिसकी जानकारी आपको कल प्राप्त हो जाएगी, और कल के ही दिन में आईआरसीटीसी का भी एक वीडियो बनेगा जो आपके नॉलेज के लिए इंपॉर्टेंट होगा दोस्तों। बस इतना ही कहना था दोस्तों। चलिए फिर मिलते हैं फिर।